हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल Rekha's Beauty World में। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको देने वाली हूँ एंटी एजिंग ट्रीटमेंट की प्रॉपर थ्योरी। मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी आपको कि किस तरीके से आप एंटी एजिंग ट्रीटमेंट कर सकते हैं विदाउट एनी किट और आपको बहुत अच्छे रिजल्ट भी मिलेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ने लग जाती है हमारी स्किन को भी कुछ एक्स्ट्रा केयर की नीड होती है, क्योंकि उम्र बढ़ने के साथ साथ हमारी स्किन में कुछ चेंजेस आते हैं, कुछ बदलाव आते हैं, जो कि एक नेचुरल प्रोसेस है और इस नेचुरल प्रोसेस से हम में से कोई भी नहीं बच सकता, क्योंकि एजिंग के इस नेचुरल प्रोसेस में हमारी स्किन पर हमें दिखते हैं झुर्रियाँ आने लग जाती हैं स्किन पर, स्किन लूज होने लग जाती है, फर्म नहीं रहती है स्किन और स्किन में जो है ड्राइनेस की तरफ चली जाती है। इस तरह के कुछ एजिंग के साइन हमारे स्किन पर आने लग जाते हैं, शो होने लग जाते हैं स्किन पर, जो बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं और कोई भी नहीं चाहता कि उनके स्किन पर ये एजिंग के साइन दिखाई दे। तो अब हमें ये तो पता है कि स्किन पर एजिंग आनी ही है, तो क्यों ना हम पहले से ही उसका इलाज शुरू कर दें, क्योंकि एजिंग आनी तो सबको ही है, हम उसे रोक नहीं सकते क्योंकि it's a natural process. But हाँ, डेफिनेटली हम इसे एजिंग को एजिंग के जो साइंस हैं उन्हें डिले जरूर कर सकते हैं। उसके लिए हमें करनी होगी मेहनत, अपनी स्किन को टाइम देना होगा, proper daily skin care routine, weekly skin care routine, monthly skin care routine, age के अकॉर्डिंग हमें फॉलो करना पड़ेगा, वो भी बिना किसी आलस के। ये नहीं कि आज हमने कर लिया फिर दो दिन का गैप कर दिया, फिर हम तीसरे दिन कर लिया, फिर चार पांच दिन का गैप कर दिया, ऐसा हमें नहीं करना है। प्रॉपर हमें अपनी स्किन को टाइम देना है अगर हम अपनी एजिंग को डिले करना चाहते हैं। प्रॉपर हमें मंथ में एक बार एंटी एजिंग ट्रीटमेंट भी लेना स्टार्ट कर देना चाहिए, तो आपकी एज को कोई भी गेस नहीं कर पाएगा। आप फोर्टी की एज में भी थर्टी के दिख सकते हैं अगर आप प्रॉपर अपनी स्किन का ख्याल रखते हैं, प्रॉपर एंटी एजिंग ट्रीटमेंट्स ले, लेते हैं तो। और एंटी एजिंग ट्रीटमेंट्स लेने के साथ साथ आपको कुछ और भी चीज़ें फॉलो करनी है, वो मैं आपको बताऊंगी वीडियो के एंड में, जिससे कि आपको बहुत ही बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। आपकी स्किन बिल्कुल फर्म रहेगी, टोन रहेगी और ये एजिंग के साइन जो है, झुर्रियाँ, स्किन जो लूज हो जाती है, आप इन सारी स्किन प्रॉब्लम से दूर रहेंगे अगर आप सभी चीज़ों को प्रॉपर तरीके से फॉलो करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों एंटी एजिंग ट्रीटमेंट करने के लिए आपके पास टाइम होना चाहिए एक घंटा थर्टी मिनट, डेढ़ घंटे का टाइम आपके पास होना ही चाहिए। इतना टाइम आपको लगेगा ही, क्योंकि एंटी एजिंग ट्रीटमेंट जब हम करते हैं तो इसमें हमारे बाकी फेशियल्स के अकॉर्डिंग थोड़े से ज़्यादा स्टेप्स होते हैं, तो हमें डेढ़ घंटे का टाइम तो चाहिए ही चाहिए।
ठीक है। नेक्स्ट है हमारा सुटेबल फॉर, किस तरह की स्किन पर आप एंटी एजिंग ट्रीटमेंट को देंगे। तो obviously dry, dehydrated and anti aging treatment है तो हम एजिंग वाली स्किन पर एंटी एजिंग ट्रीटमेंट को देंगे, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा मशीन यूज्ड, कौन कौन सी मशीन हम अपनी एंटी एजिंग ट्रीटमेंट में यूज करेंगे। तो हम अल्ट्रासोनिक मशीन यूज करेंगे, स्टीमर यूज करेंगे एंड स्क्वायर वेव मशीन को यूज करेंगे एंटी एजिंग ट्रीटमेंट में। अगर आपके पास ये मशीन्स नहीं है तो भी कोई बात नहीं, मैं आपको हैंड से भी बता दूंगी कि किस तरीके से आप विदाउट मशीन भी एंटी एजिंग ट्रीटमेंट दे सकते हैं। नेक्स्ट हम आ जाते हैं अपने बेनिफिट्स पे कि एंटी एजिंग ट्रीटमेंट जब हम कर रहे हैं तो हमें उसके क्या क्या फायदे, क्या क्या लाभ मिलेंगे। तो दोस्तों सबसे मोस्ट एंड इम्पॉर्टेंट बेनिफिट आपको ये मिलता है एंटी एजिंग ट्रीटमेंट का कि इसमें हमारे एंटीऑक्सीडेंट एंड विटामिन्स होते हैं जो इस तरीके से तालमेल के साथ काम करते हैं, जो आपके सेलुलर रिन्यूअल को प्रमोट करते हैं, जिससे आपको एक अच्छा स्किन टेक्सचर मिलता है, एक हेल्दी स्किन मिलती है। नेक्स्ट बेनिफिट है कि हमारी स्किन पर जो एजिंग के साइन आने लग जाते हैं, फाइन लाइन, रिंकल, जो स्किन सैग होने लग जाती है, उसको ट्रीट करने में काफी लाभदायक है एंटी एजिंग ट्रीटमेंट। और ट्रीटमेंट के बाद आपको आपकी स्किन काफी टोन, सपल एंड यूथफुल लगती है। तो इतने सारे बेनिफिट्स हमें एंटी एजिंग ट्रीटमेंट के मिलते हैं। तो नेक्स्ट है प्रोडक्ट कि क्या क्या प्रोडक्ट हमें चाहिए। तो सबसे पहले हम क्लेंजर ले लेंगे। क्लेंजर के लिए हम क्लेंजिंग मिल्क का यूज करेंगे। Then हमें चाहिए टोनर। टोनर में आप रोज वाटर का भी यूज कर सकते हैं या फिर आप अपनी स्किन पर जो भी टोनर यूज करते हैं आप वो टोनर भी ले सकते हैं। Then हमें चाहिए स्क्रब। स्क्रब में हम यूज करेंगे ओटमील या फिर आमंड स्क्रब का यूज करेंगे। Then आप मेलाबाइट पाउडर ले लेंगे। मेलाबाइट पाउडर का भी आप यूज कर सकते हैं एज अ स्क्रब। अगर आपके पास मेलाबाइट पाउडर नहीं है तो आप ओटमील या फिर आमंड स्क्रब भी ले सकते हैं। Then हमें चाहिए aloe vera gel, peel off mask, massage oil, Vitalift serum, lotion, S P F, coconut milk and avocado pulp. Avocado जो फ्रूट होता है उसका हमें पल्प चाहिए। ये सारे प्रोडक्ट मैं आपको डेमो में दिखाऊंगी। एंड उन सारे प्रोडक्ट्स के साथ हम बेसिक ट्रॉली, जो फेशियल के लिए बेसिक ट्रॉली होती है, वो हम सेट कर लेंगे और ये सभी प्रोडक्ट्स भी हम अपनी ट्रॉली पर रख लेंगे। तो नेक्स्ट है दोस्तों हमारा प्रोसीजर। प्रोसीजर में हमारा स्टेप वन है क्लिनजिंग एंड एक्सफोलिएटिंग। स्किन को अच्छे से क्लेंस करेंगे एंड एक्सफोलिएट करेंगे। तो हम क्लाइंट काउंसलिंग तो कर चुके हैं, तभी हमने डिसाइड किया है कि हम anti aging treatment देने वाले हैं। तो अपने क्लाइंट को चेंज कराइए, then comfort कराइए बेड या चेयर जहां पर भी आप ट्रीटमेंट देना चाहते हैं। Then client को बताने बताकर अपने हैंड्स को अच्छे से वॉश कीजिए, क्योंकि क्लाइंट की स्किन को टच करने से पहले आपके जो हैंड्स है वो प्रॉपर जर्म्स फ्री होने चाहिए। अच्छे से आप वॉश करेंगे, सैनिटाइज करेंगे। आप खुद पर भी फेशियल कर रहे हैं तो भी आपके जो हैंड्स हैं वो प्रॉपर क्लीन होने चाहिए स्किन को टच करने से पहले, है ना। नेक्स्ट है, उसके बाद हम फ्रंट ड्रैपिंग करेंगे। फ्रंट ड्रैपिंग करने के बाद हम क्लाइंट को दो मिनट की हार्मोनाइजेशन देंगे। हार्मोनाइजेशन में हमारे नाइन स्टेप्स होते हैं, जिससे हमारा जो क्लाइंट होते हैं वो पूरी तरह से रिलैक्स हो जाते हैं, नेगेटिविटी रिड्यूस हो जाती है और हमारे नेक्स्ट आगे के ट्रीटमेंट के लिए, फेशियल के लिए हमारे जो क्लाइंट है वो पूरी तरह से रेडी हो जाते हैं। हार्मोनाइजेशन किस तरीके से किया जाता है ये मैंने आपको डेमोज वाले वीडियोस में बताया हुआ है, बट आप कहेंगे तो मैं अलग से इस पर सेपरेट वीडियो भी जरूर बना दूंगी। नेक्स्ट हार्मोनाइजेशन करने के बाद हम हेड ड्रैपिंग करेंगे मीडियम टॉवल या फिर हेड बैंड की हेल्प से। एंड हेड ड्रैपिंग करने के बाद अगर क्लाइंट ने मेकअप किया हुआ है तो आप मेकअप को पहले अच्छे से रिमूव करेंगे, ताकि जब आप क्लिनजर क्लीनिंग करें तो आपको ज़्यादा दिक्कत ना हो। इसलिए आपको पहले अगर क्लाइंट ने मेकअप किया हुआ है तो मेकअप को प्रॉपर तरीके से क्लीन करेंगे। मेकअप रिमूविंग का स्टेप मैंने यहाँ पर नहीं लिखा है, बट अभी तक आपको लर्न हो गया होगा। अगर आप मेरे वीडियोस को रेगुलर वॉच करते हैं तो आपको ये सारे स्टेप अभी तक लर्न हो गए होंगे। मेकअप रिमूव करने के बाद हम फेस को अच्छे से वेट कॉटन से क्लीनिंग करें क्लीनिंग करेंगे। गीला कॉटन लेंगे और गीले कॉटन से पूरे फेस को अच्छे से क्लीन करेंगे, ताकि अगर जो भी थोड़ा बहुत मेकअप रह गया है, जो डस्ट है फेस पर, वो हट जाए। Then उसके बाद हम क्लेंजर क्लीनिंग करेंगे। क्लेंजर लेंगे, क्लेंजर से प्रॉपर तरीके से फिंगर टिप्स की हेल्प से सर्कुलर मोशन में क्लेंजर क्लीनिंग करेंगे। Then उसके बाद नेक्स्ट स्टेप है हमारा, क्लेंजर को क्लीन करने के बाद पूरे फेस को, नेक को अच्छे से टोन करेंगे टोनर की हेल्प से। उसके बाद हम मेलाबाइट पाउडर लेंगे। मेलाबाइट पाउडर को वाटर में मिक्स करेंगे। वाटर के साथ मिक्स करके पूरे फेस पर अप्लाई कर देंगे और उसे पाँच से सात मिनट के लिए छोड़ देंगे। और पाँच से सात मिनट के बाद उसे वेट करेंगे फेस को अच्छे से और फिंगर टिप्स की हेल्प से सर्कुलर मोशन में Massage करेंगे, then remove करेंगे। आप फ्रीमेटर ब्रश का भी यूज कर सकते हैं, जो स्क्रबिंग के लिए फ्रीमेटर ब्रश आता है आप उसका भी यूज कर सकते हैं। अगर फ्रीमेटर ब्रश नहीं है आपके पास तो फिंगर टिप्स की हेल्प से भी आप उसको Massage करके क्लीन कर सकते हैं। बट फेस जब आप पाँच से सात मिनट के लिए फेस को छोड़ते हैं उसके बाद आपको फेस को हल्का सा गीला करना है, तभी वो अच्छे से रिमूव हो पाएगा, ठीक है। और उसके बाद हम उसे वेट कॉटन से क्लीन कर लेंगे। मेलामाइट पाउडर आपके पास नहीं है तो आप ओटमील स्क्रब भी ले सकते हैं एंड आमंड स्क्रब भी आप ले सकते हैं। स्क्रबिंग करने के बाद हमें करना है एक्सट्रैक्शन। एक्सट्रैक्शन करने के लिए हम क्या करेंगे, हम करेंगे हॉट एंड कोल्ड कंप्रेशन। हम कॉटन लेंगे, कॉटन को सोडा बाइकार्बोनेट वाले सॉल्यूशन में डिप करेंगे एंड उसको फेस पर स्प्रेड करेंगे और उसके बाद उस पर हम देंगे स्टीम। पाँच से सात मिनट तक हम स्टीम देंगे और जैसे भी रिक्वायरमेंट है फेस के अकॉर्डिंग, फेस की कंडीशन को देखते हुए हम स्टीम देंगे। स्टीम देने के बाद हम एक्सट्रैक्शन करेंगे, White head and black heads को रिमूव करेंगे। जो आप स्टीमिंग देने का प्रोसेस है आप इसे स्क्रबिंग के साथ भी कर सकते हैं। जब हम स्क्रब करते हैं तो आप स्क्रब के साथ साथ भी स्टीम दे सकते हैं फेस पर। सेकेंड स्टेप है हमारा स्किन रिजुविनेटिंग। इस स्टेप में हम अपनी स्किन को रिपेयर करने का काम करेंगे। हम मसाज ऑयल लेंगे, फेशियल मसाज ऑयल, और उसे पाँच मिनट अपने फेस पर अच्छे से मसाज देंगे। Then उसके बाद हम एवोकाडो पल्प लेंगे, दो चम्मच एवोकाडो पल्प लेंगे और उससे फेस पर अच्छे से मसाज करेंगे। अगर आपके पास एवोकाडो पल्प नहीं है तो उसकी जगह पर आप कोकोनट मिल्क ले सकते हैं, कोकोनट मिल्क का भी यूज़ कर सकते हैं, बट अगर आपको बेस्ट रिजल्ट चाहिए तो आप एवोकाडो पल्प का ही यूज़ कीजिएगा, उससे बहुत अच्छा इफेक्टिव रिजल्ट मिलता है। तो मसाज करेंगे हम अपने फेस पर अच्छे से पंद्रह मिनट तक और उसके बाद उसे वेट कॉटन से, मॉइस्ट कॉटन से उसे क्लीन कर लेंगे। Then हम जाएंगे नेक्स्ट स्टेप पर। स्टेप है हमारा third step skin lifting and tightening का। ये हमारी स्किन को लिफ्ट करने में, टाइट करने में हेल्प करेगा। इसमें हम स्क्वायर वेव मशीन का यूज करेंगे एलोवेरा जेल के साथ। एलोवेरा जेल को पूरे फेस पर अच्छे से स्प्रेड करेंगे और उसके बाद बीस मिनट्स तक स्क्वायर वेव मशीन का यूज करेंगे। स्क्वायर वेव मशीन को किस तरीके से यूज करना है वो मैं आपको डेमो में बताऊंगी। एंड उसके बाद हम विटालिफ्ट सीरम का यूज करेंगे। विटालिफ्ट सीरम को आप, विटालिफ्ट सीरम के पेनिट्रेशन के लिए आप अल्ट्रासोनिक मशीन का यूज करेंगे, क्योंकि अल्ट्रासोनिक मशीन जो है वो सीरम्स को बहुत अच्छे से अब्जॉर्ब कराती है स्किन में, तो हम अल्ट्रासोनिक मशीन का भी यूज करेंगे। अगर अल्ट्रासोनिक मशीन नहीं है तो आप हैंड से भी करा सकते हैं, बट अल्ट्रासोनिक मशीन से बहुत अच्छे से हमारी स्किन में अब्जॉर्ब होगा सीरम, जिससे हमें काफी बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे। एंड नेक्स्ट स्टेप है हमारा स्टेप फोर रिवाइटलाइजिंग फेस, जिसमें हम वाइटनिंग पील ऑफ मास्क का यूज करेंगे।
रबर मास्क का यूज करेंगे। पूरे फेस पर स्पैचुला की हेल्प से हम रबर मास्क को लगाएंगे और पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे। ये मास्क बहुत अच्छा इफेक्टिव रिजल्ट देता है हमें, तो पंद्रह मिनट हमें इसे छोड़ना ही है। और आप इसे आईज पर भी लगा सकते हैं, लिप्स पर भी लगा सकते हैं। अगर आपके क्लाइंट क्लास्ट्रोफोबिक नहीं है तभी आप आईज और लिप्स पर लगाइएगा, अदरवाइज आप अवॉइड करेंगे। अगर आपके क्लाइंट क्लास्ट्रोफोबिक है तो आप आईज और लिप्स पर नहीं लगाएंगे। Then हम इस मास्क को रिमूव करेंगे। जब ये ड्राई हो जाता है, पंद्रह मिनट के बाद ये ड्राई हो जाएगा तो इजीली ये स्किन को छोड़ देता है और बहुत इजीली ये रिमूव हो जाता है। उसके बाद आप फेस को अच्छे से वेट कॉटन की से क्लीन कर देंगे, मॉइस्ट कॉटन से, एंड उसके बाद लोशन लगा देंगे और एस पी एफ ज़रूर लगाएंगे। अगर दिन के समय किया है तो आपने जो इतने सारे स्टेप किए हैं उसका पूरा बेनिफिट आपको चाहिए तो एस पी एफ बहुत मस्ट है कि आपको अप्लाई करना ही है। सारे स्टेप कंप्लीट होने के बाद हम हेडबैंड को रिमूव करेंगे, क्लाइंट को बैठने में हेल्प करेंगे, प्रेशर पॉइंट्स देंगे बैक पर ताकि क्लाइंट को अच्छा फील हो, Massage देंगे। उसके बाद आप क्लाइंट को होम केयर किट रिकमेंड करेंगे। आप क्लाइंट्स को बताएंगे कि उन्होंने जो anti aging treatment लिया है, अगर वो चाहते हैं कि उसका बेस्ट रिजल्ट उन्हें मिले तो उन्हें घर पर भी प्रॉपर स्किन केयर रूटीन को फॉलो करना पड़ेगा, अपनी स्किन का ख्याल रखना पड़ेगा, जिसमें आप उन्हें होम केयर किट में प्रोडक्ट्स अपने अकॉर्डिंग रिकमेंड कर सकते हैं। आप उन्हें cleanser, toner, moisturiser, sunscreen, serum ये बता सकते हैं और दिन में उन्हें दो बार क्लिंस करना है अपने स्किन को, बहुत अच्छे से टोन करना है, मॉइस्चराइजर का यूज़ करना है। बाहर जाने से पहले या फिर घर में है तो सनस्क्रीन ज़रूर यूज़ करना है, क्योंकि सन की जो हार्मफुल रेजेज होती हैं वो भी झुर्रियाँ फेस पर जल्दी आने का एक बहुत ही बड़ा रीज़न होता है। तो सन की हार्मफुल रेजेज से अपनी स्किन को बचा कर रखना है तो सनस्क्रीन ज़रूर यूज़ करना है, सीरम यूज़ करना है। तो ये तो दिन में उन्हें दो बार करना है, एक मॉर्निंग टाइम में, एक नाइट टाइम में सोने से पहले। And twice a week, week में सप्ताह में दो बार उन्हें अपने स्किन को एक्सफोलिएट करना है, मतलब स्क्रब यूज करना है, स्क्रबिंग करनी है एंड पैक का यूज करना है। पैक कौन सा यूज करना है उन्हें आप उनकी स्किन के अकॉर्डिंग आप उन्हें सजेस्ट कर सकते हैं, रिकमेंड कर सकते हैं कि वो कौन सा पैक यूज कर, करें। उनके स्किन कंडीशन को, नीड को देखते हुए आप उन्हें रिकमेंड कर सकते हैं। Scrub and pack and cream, gel और सीरम, ये सारी चीजें उन्हें यूज करनी है। और मंथली स्किन केयर रूटीन तो वो आपसे ले ही रहे हैं, तो आप ये उन्हें ज़रूर रिकमेंड करेंगे ताकि उन्हें और बेहतरीन बेस्ट इफेक्टिव रिजल्ट मिले उस ट्रीटमेंट का। ठीक है, सिर्फ एंटी एजिंग ट्रीटमेंट लेने से ही काम नहीं चलेगा, प्रॉपर स्किन केयर रूटीन को घर पर भी फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। हर एक चीज़ आपस में कनेक्टेड है, तो हर एक चीज़ को बहुत अच्छे से हमें फॉलो करना है। नेक्स्ट है हमारा फ्रीक्वेंसी कि आपको कितने दिन में एंटी एजिंग ट्रीटमेंट लेना चाहिए, तो वंस अ वीक और एज रिक्वायर्ड, सप्ताह में एक बार तब आपको लेना चाहिए जब आपकी स्किन पर बहुत ज़्यादा एजिंग के साइन है, आपकी स्किन पर बहुत ज़्यादा झुर्रियां हैं, स्किन बहुत ज़्यादा लूज होने लग गई है। फोर्टी के बाद आप वीक में एक बार एंटी एजिंग ट्रीटमेंट ले सकते हैं। अगर आप पच्चीस के बाद से ही स्टार्ट कर देते हैं तो मंथ में एक बार इनफ है। आप पंद्रह डेज में भी ले सकते हैं, जैसी भी स्किन की कंडीशन है, जैसी स्किन स्किन की नीड है, आप उसके अकॉर्डिंग अपने ट्रीटमेंट को प्लान कर सकते हैं। ठीक है, टू the client, ये वो सारी चीजें हैं जो मैंने वीडियो के शुरू में आपको बताई थी कि आपको एंटी एजिंग ट्रीटमेंट लेने के साथ साथ प्रॉपर स्किन केयर रूटीन को फॉलो करने के साथ साथ कुछ और चीजें भी आपको फॉलो करनी है बेस्ट और इफेक्टिव रिजल्ट के लिए, ताकि आप अपने एजिंग के साइन को पूरी तरीके से डिले कर पाए। तो ये सारी चीजें भी आपको फॉलो करनी है। Use home care kit as advice, जैसे भी आपको होम केयर किट एडवाइस की गई है आप उसे प्रॉपर फॉलो करेंगे। स्किन केयर रूटीन को मॉर्निंग नाइट डेली फॉलो करेंगे, वीकली, है ना। उसके बाद advise a client for facial exercise, आप अपने क्लाइंट को फेशियल एक्सरसाइज की एडवाइस देंगे कि दिन में एक बार कम से कम मॉर्निंग या इवनिंग जब भी उन्हें टाइम है फेशियल एक्सरसाइज वो जरूर करें दस मिनट निकालकर, इससे बहुत अच्छा रिजल्ट उनको मिलेगा। And drink at least eight to ten glass of water, दिन में कम से कम आठ से दस ग्लास पानी तो पीना ही है ताकि अच्छे से हमारी जो बॉडी है वो इंटरनली क्लेंज हो। तो पानी का इंटेक बहुत अच्छा लेना है। आपकी डाइट बहुत अच्छी होनी चाहिए, टेक एंटीऑक्सीडेंट डाइट लेनी है आपको, तो डाइट हमारी बहुत अच्छी होनी चाहिए क्योंकि जब हम स्किन पर बाहर से काम कर रहे हैं तो हमें स्किन पर इंटरनली भी वर्क करना पड़ेगा, तभी हमें बेस्ट और इफेक्टिव रिजल्ट मिलेंगे। तो ये सारी चीजें थी। ये था हमारा पूरा एंटी एजिंग ट्रीटमेंट का थ्योरी की सारे स्टेप्स जो हम इस तरीके से करेंगे। विदाउट एनी किट हम इस एंटी एजिंग ट्रीटमेंट को प्लान कर सकते हैं। तो दोस्तों I hope कि आपके सारे स्टेप अच्छे से क्लियर हुए होंगे, आपको सारी चीजें समझ में आई होंगी। बट फिर भी अगर कोई आपका डाउट रह गया है, कोई स्टेप आपको क्लियर नहीं हुआ है, समझ में नहीं आई है कोई चीज, तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर पूछिएगा, मैं आपके क्वेश्चंस का आंसर जरूर दूंगी। तो I hope कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक जरूर कर दीजिएगा वीडियो को। आपके लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है कि मैं आपके लिए इसी तरीके से वीडियोस बनाती रहूं, तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, पास ही बने बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे, क्योंकि मैं आपको इस चैनल पर करा रही हूँ प्रोफेशनल ब्यूटिशियन का कोर्स, जिसमें मैं आपको स्किन, मेकअप एंड हेयर तीनों चीजों की प्रॉपर पूरी थ्योरी एंड डेमोज दूंगी। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए जल्दी ही मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ख्याल रखिए अपना और अपनों का, और यूं ही प्यार बांटते रहिए। Take care, bye bye, thanks for watching.